नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Drishti IAS के environment this week programme में। आप जानते हैं कि हमने हाल ही में इस प्रोग्राम की शुरुआत की थी और इस प्रोग्राम की शुरुआत करने के पीछे का ध्येय ये था कि हाल फिलहाल में यूपीएससी प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्नों की पूछने की प्रकृति इस प्रकार से रही है कि वो करंट घटनाओं के स्टैटिक पोर्शन से प्रश्न पूछ रहा है। इसी को ध्यान में रखते हुए हमने environment this week programme की शुरुआत की थी ताकि पिछले एक सप्ताह में लगातार चर्चा में रही पर्यावरणीय खबरों के स्टैटिक पोर्शन पर आपसे बात की जा सके, जिससे आपकी तैयारी संपूर्णता प्राप्त कर सके। हम पिछले एक सप्ताह की चार से पांच खबरों को इस प्रोग्राम में कवर करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि आज के इस प्रोग्राम में हमने किन खबरों को शामिल किया है। सबसे पहले हम बात करेंगे King Cobra पर, और King Cobra के साथ साथ जो indian cobra है उसकी भी तुलना करेंगे, क्योंकि सामान्यतः indian cobra को King Cobra भी मान लिया जाता है, जबकि ये दो अलग अलग प्रजातियां हैं। तो King Cobra पर विस्तार से बात होगी। फिर बात होगी गिर राष्ट्रीय उद्यान पर, जो कि एशियाई शेरों का प्राकृतिक आवास माना जाता है। फिर बात करेंगे eco sensitive zone पर, यह भी कई कारणों से चर्चा में था। और अंत में बात होगी वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर पर, जो आपकी एग्जामिनेशन के हिसाब से विशिष्ट दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। हम अपने प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक सूचना है, और सूचना यह है कि Drishti IAS संस्थान ने अपनी अलग-अलग शाखाओं पर हिंदी माध्यम के आईएएस फाउंडेशन कोर्स प्रारंभ किए हैं। ये कई शाखाओं पर बैच प्रारंभ हो चुके हैं और कई शाखाओं पर प्रारंभ होने वाले हैं। जैसे करोलबाग शाखा में एक और बैच प्रारंभ हो रहा है तेरह नवंबर से, जिसकी टाइमिंग रहेगी दोपहर तीन बजे। साथ ही लखनऊ शाखा में अठारह अक्टूबर से बैच प्रारंभ हो रहा है, जिसका समय रहेगा सुबह साढ़े ग्यारह बजे। इन शाखाओं के पास अगर आप स्थित हैं तो इन शाखाओं में जाकर के अपने एडमिशन को सुनिश्चित कर सकते हैं और सफलता की दिशा में अपना पहला कदम बढ़ा सकते हैं। साथ ही अगर आपको किसी भी प्रकार की दुविधा है तो आप eight seven five zero one eight seven five zero one पर कॉल कर सकते हैं। नंबर है eight seven five zero one eight seven five zero one. इस नंबर पर कॉल करके आप इन कोर्सेज में अपने एडमिशन को सुनिश्चित कर सकते हैं। और आप जानते हैं कि सामान्य अध्ययन की तैयारी आपकी आईएएस की तैयारी की बुनियाद होती है, इसलिए इस बुनियाद को मजबूत करिए और इन कोर्सेज में एडमिशन लेना सुनिश्चित करिए और अपनी सफलता की दिशा में पहला कदम बढ़ा दीजिए। अब अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। आज का हमारा पहला टॉपिक क्या होगा? King Cobra, जिसको आप नागराज के नाम से भी जानते हैं। सामान्यतः King Cobra को कोबरा से ही, कोबरा और King Cobra को एक समान मान लिया जाता है, लेकिन इसमें अंतर होता है। इस अंतर को हम जानने की कोशिश करेंगे। दुनिया भर से, हमारे पूरे देश भर से इस प्रकार की खबरें आती हैं और खास तौर से बरसात के मौसम में खबरें आती हैं कि King Cobra ने कई व्यक्तियों को डस लिया है और उनके पकड़े जाने की भी खबरें आती हैं। आईयूसीएन स्टेटस इसका क्या है, साथ ही वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 में इसको किस श्रेणी में रखा गया है, किस अनुसूची में रखा गया है, ये जानना हमारे लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस तरह के प्रश्न आजकल यूपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं, तो इसके संपूर्ण परिप्रेक्ष्य को जानना हमारे लिए महत्वपूर्ण है। पृथ्वी पर सबसे विषैले यानी सबसे जहरीले सांपों में से एक है King Cobra, और सबसे जहरीले सांप जो है उसमें ये सबसे लंबे सांपों में से भी एक है। जहरीले सांपों में इसका जो विष है वो सबसे अधिक शक्तिशाली नहीं होता, लेकिन उसके बावजूद इतना शक्तिशाली होता है, ये एक बार के काटने में ही इतना ज्यादा न्यूरोटॉक्सिन छोड़ सकते हैं कि वो जहर 20 लोगों की जान लेने में सक्षम होता है, और इवन यहां तक कि एक हाथी की जान लेने के लिए भी वो पर्याप्त होता है जहर। दुनिया का एकमात्र सांप है जो अपने अंडों के लिए घोंसला बनाता है और इतनी क्रूरतापूर्वक उस घोंसले की रक्षा करता है, जब तक कि घोंस उस अंडे से अंडे से सांप बाहर नहीं आ जाते तब तक बहुत क्रूरतापूर्वक अपने अंडों की रक्षा करता है और किसी को भी पास नहीं आने देता King Cobra. King Cobra के बारे में ये महत्वपूर्ण तथ्य है। अगर हम इसके पर्यावास की बात करें कि ये कहाँ कहाँ पर रहते हैं और एशिया की बात करें तो एशिया में ये भारत में पाए जाते हैं, उसी तरह से दक्षिणी चीन और दक्षिण पूर्व एशिया के वर्षावनों और मैदानों में पाए जाते हैं। सामान्यतः किस तरह के आवास में ये रहना पसंद करते हैं, जैसे मैंग्रोव वनों में, पश्चिम बंगाल के मैंग्रोव दलदल में ये सामान्य तौर से आपको देखने को मिल जाएंगे। इसी तरह से ऊंचे घास के मैदान, नदियां, जंगल और बांस के घने जंगलों में ये रहना पसंद करते हैं। अगर हम इनके खतरे की बात करें कि किस तरह की गतिविधियों से इनको खतरा है, तो कई तरह की मानवीय गतिविधियों से इनको खतरा है, जैसे वनों की कटाई, साथ ही इनका अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पालतू बनाने के लिए व्यापार भी होता है, तो अंतर्राष्ट्रीय पालतू व्यापार के कारण इनको खतरा है। साथ ही कई बार इनका उत्पीड़न भी देखने में आता है कि इनका उत्पीड़न, इनका खेल के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है, कई तरह के क्रीड़ाओं में इनका इस्तेमाल होता है, उसके कारण भी इनका उत्पीड़न देखने में आता है। साथ ही त्वचा, भोजन और औषधीय प्रजननियों यानी मेडिसिन्स के लिए भी इनका इस्तेमाल करने की संभावना रहती है और ये सारे चीजें इनके लिए खतरा उपस्थित करती है। International Union of for the Conservation of Nature यानी यू आई यू सी एन की रेड लिस्ट में इनको वल्नरेबल यानी सुभेद्य दर्जा प्रदान किया गया है। इसका मतलब यह है कि इनके संरक्षण के प्रयास किए जाने चाहिए, जो इनके सामने खतरे उपस्थित हैं उनको दूर करने का प्रयास किया जाना चाहिए। उन खतरों के प्रति ये सुभेद्य हैं, वल्नरेबल हैं, उससे इनको नुकसान पहुंच सकता है। साथ ही इनके इंटरनेशनल व्यापार को, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को ध्यान में रखते हुए साइट्स ने, जो कि एक कन्वेंशन है इंटरनेशनल व्यापार पर, साइट्स का फुल फॉर्म क्या होता है?
Convention on international trades of wild species of wild fauna and flora, convention of convention of international trade of endangered species of wild fauna and flora इसकी फुल फॉर्म होती है और इसके परिशिष्ट सेकंड में इसको रखा गया है, इसके अपेंडिक्स सेकंड में इसको रखा गया है। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की भी अनुसूची एक में इसको शामिल किया गया है। पहले ये अनुसूची दो में थी, दो में शामिल था, लेकिन आप जानते हैं कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 में वर्ष 2022 में संशोधन किया गया था। तो उस संशोधन के दौरान हम देखते हैं कि इसको अनुसूची दो से हटा करके अनुसूची एक में लाया गया है। तो इस अंतर को आप विशेष तौर से ध्यान रखिएगा। अब हम देखते हैं कोबरा और King cobra का सामान्य अंतर, या आप कह सकते हैं indian cobra और King cobra का सामान्य अंतर क्या है। सामान्यतः इन दोनों को एक ही मान लिया जाता है, लेकिन इनमें कई प्रकार के अंतर हैं और सबसे पहला अंतर इनकी लंबाई को ही लेकर है। जैसे जो सामान्य कोबरा है, जिसको आप indian cobra के नाम से भी जानते हैं, उसकी जो औसतन लंबाई होती है वो छह से सात फीट होती है और जो King cobra होता है उसकी औसतन जो लंबाई है वो छह मीटर तक यानी लगभग बीस फीट तक पहुंच जाती है। ये छह से सात फीट तक होता है indian cobra और King cobra लगभग बीस फीट तक लंबाई वाला होता है। तो दो अलग अलग प्रजातियां हैं। indian cobra का जो मुख्य भोजन होता है, किन चीजों को ये खाते हैं, जैसे चूहा, मेंढक, छिपकली और कई तरह के पक्षी, छोटे छोटे पक्षियों को ये खाते हैं। जबकि King cobra इन चीजों के अलावा दूसरे सांपों का भी शिकार कर देता है, जिसमें पाइथन और सामान्य कोबरा भी शामिल होता है। यानी पाइथन और कोबरा का शिकार करके King cobra उनको खा भी जाता है। और यही कारण है क्योंकि ये छोटे छोटे कोबरा तक का शिकार कर देता है, उनको खा जाता है, इसी कारण से इसको किंग कहा जाता है, इसी कारण से इसको King cobra के नाम से जाना जाता है। रंग क्या होता है इसका King cobra का? एक वयस्क King cobra का रंग होता है पीला भी हो सकता है, हरा हो सकता है, भूरा हो सकता है या काला हो सकता है। और इसके शरीर पर अमूमन पीली या सफेद धारियां होती हैं। अगर indian cobra की बात करें, सामान्य कोबरा की बात करें, तो उसका रंग भी इसी से मिलता जुलता रहता है, जैसे काला, भूरा, पीला, लाल या सफेद रंग का हो सकता है। लेकिन इसके फन के फन जो इसका उठाता है तो फन पर एक आकृति होती है ऊपर, फन के ऊपर वी की आकृति, वी बना होता है। आपने देखा होगा कई बार इसके फन के ऊपर वी आकृति रहती है। King cobra के जो दांत होते हैं वो काफी घातक होते हैं, काफी नुकीले होते हैं और इससे दांतों की जो लंबाई होती है वो आधा इंच के बराबर हो सकती है, आठ से दस मिली, मिलीमीटर इसकी लंबाई होती है। King cobra और indian cobra दोनों की जो औसत उम्र है वो लगभग बराबर होती है। कितनी उम्र होती है औसत उम्र? 18 साल से 20 साल की उम्र होती है। और King cobra की जो आंखें हैं वो बहुत तेज होती हैं, इवन अपने शिकार को ये 90 मीटर की दूरी से भी देख लेता है।
तो ये इसके बारे में सामान्य तथ्य हुई। भारत में कोबरा की मुख्य तौर पर चार प्रजातियां पाई जाती हैं। कौन-कौन सी प्रजाति हैं? जैसे एक प्रजाति है स्पेक्टिकल्ड कोबरा, दूसरी प्रजाति का नाम है मोनोप्लेड कोबरा, तीसरी प्रजाति है सेंट्रल एशियन कोबरा और चौथी प्रजाति है अंडमान कोबरा। ये सामान्य बात हुई। और भारत में कौन से क्षेत्र है जहां पर कोबरा पाया जाता है या King Cobra जहां पर पाया जाता है? तो King Cobra के भारत में पाए जाने के जो क्षेत्र हैं, जो पर्यावास हैं, वो है पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट, यानी वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट के अलावा उत्तराखंड और उत्तर पूर्वी क्षेत्र में भी, यानी नॉर्थ ईस्ट के क्षेत्र में भी ये पाए जाते हैं। तो ये हुई बात King Cobra और सामान्य कोबरा पर, पर। अब बात हम करते हैं गिर राष्ट्रीय उद्यान पर। गिर राष्ट्रीय उद्यान चर्चा में क्यों रहा? हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने गिर फॉरेस्ट के आसपास, गिर फॉरेस्ट, गिर वन क्षेत्र के आसपास एक eco sensitive zone बनाने की घोषणा की थी, जो कि लगभग 3328 वर्ग किलोमीटर का था। लेकिन एक सप्ताह के बाद इस क्षेत्रफल को कम कर दिया गया और साथ ही eco sensitive zone बनाए जाने का यहाँ के स्थानीय लोगों द्वारा, स्थानीय नेतृत्व द्वारा विरोध भी किया गया। इसके कारण eco sensitive zone के साथ साथ गिर राष्ट्रीय उद्यान हमारी चर्चा में आ जाता है। तो पहले हम गिर राष्ट्रीय उद्यान के बारे में सामान्य जानकारी हासिल करेंगे और उसके बाद eco sensitive zone के बारे में भी सामान्य तथ्यों को जानने की कोशिश करेंगे। अगर हम देखें कि कहां पर गिर राष्ट्रीय उद्यान पड़ता है, गिर फॉरेस्ट पड़ता है, तो ये आप देख सकते हैं कि गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में यहाँ पर इसकी अवस्थिति रहती है। तो ये जो बीच में हरे वाला आप क्षेत्र देख रहे हैं, तो ये Gir National Park वाला क्षेत्र है और इसके चारों तरफ ये हल्के पीले रंग का जो आप क्षेत्र देख रहे हैं, ये किसका क्षेत्र है? गिर वन्य जीव अभ्यारण्य। गिर वन्य जीव अभ्यारण्य में कई अभ्यारण्य हैं। किस तरह के अभ्यारण्य हैं? जैसे एक तो गिर अभ्यारण्य ही है, एक पनिया अभ्यारण्य है, एक मिटियाला अभ्यारण्य है, तो कई तरह के अभ्यारण्य हैं। इसी के अलावा देवालिया सफारी पार्क भी यहाँ पर पड़ता है। तो अपने आप में एक बहुत बड़ा क्षेत्र है Gir National Park का और विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। इसी ये गिर फॉरेस्ट में स्थित है और गिर फॉरेस्ट के ही चारों तरफ एक eco sensitive zone बनाने की घोषणा केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा की गई थी, जो बाद में विवादों के अंतर्गत चला गया। तो गिर राष्ट्रीय उद्यान के बारे में सामान्य तथ्यों को जान लेते हैं। गिर राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य कहां पर स्थित है? सामान्यतः तीन जिलों में इसकी अवस्थिति पड़ती है जो गिर फॉरेस्ट है, लेकिन गिर राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य की जो मुख्यतः स्थिति है वो जूनागढ़ जिले में पड़ती है। ये जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है या गिर वन है, ये एशियाई शेरों का एकमात्र प्राकृतिक आवास है। प्राकृतिक आवास यही है, नेचुरल हैबिटेट यही है। 1965 में इसको एक अभ्यारण्य घोषित किया गया था और 1975 में राष्ट्रीय उद्यान इसको घोषित कर दिया गया था।
जो गिर वन है वो भारत के अर्ध शुष्क पश्चिमी भाग में शुष्क पर्णपाती वनों का सबसे बड़ा सघन क्षेत्र भी है, यानी यहाँ पर शुष्क पर्णपाती वन बहुत सघन स्थिति में पाए जाते हैं। गिर वन अनेक स्तनधारी जीवों के लिए, जैसे सरीसृपों के लिए, पक्षियों के लिए, कीट प्रजातियों के साथ साथ अन्य अनेक तरह की वानस्पतिक प्रजातियों के लिए भी एक समृद्ध जैव विविधता प्रदान करता है, एक अद्वितीय आवास का निर्माण करता है। गिर को अक्सर मालधारियों के नाम से भी जाना जाता है, जो यहाँ पर पाई जाने वाली एक प्रमुख धार्मिक पशुपालक समुदाय है और शेरों के साथ मालधारियों का एक सहजीवी संबंध पाया जाता है, यानी एक सहजीवी संबंध शेरों के अंतर्गत इनका रहता है और शेरों की उपस्थिति के साथ साथ ही ये अपने आवासों में आराम से भी रह लेते हैं। पिछले कुछ वर्षों में, खासतौर से 1990 के दशक में, जब एशियाई शेरों का जो पर्यावास है वो गिर फॉरेस्ट के आसपास के बाहरी क्षेत्रों में भी जाने लगे, तो उन्होंने यहाँ रहने वाले समुदायों के पशुओं पर और साथ ही अन्य खेतों पर, फसलों पर भी हमले किए हैं, व्यक्तियों पर भी हमले किए हैं। लेकिन इसके बावजूद भी स्थानीय समुदायों ने एशियाई शेरों के साथ एक सहजीवी संबंध बनाया है और इस सहजीवी संबंध का ही एक कारण है कि भारत सरकार एशियाई शेरों की संख्या को बढ़ाने में कामयाब हुई है और काफी उसने इसमें सुधार किया है। जो मालधारी समुदाय है, इनकी बस्तियों को नेसीस के नाम से जाना जाता है, तो विशेष तौर से आप नाम याद रखिएगा, नेसीस। प्रभावी संरक्षण प्रयास और यहाँ के स्थानीय समुदायों के कारण ये सहयोग, स्थानीय समुदायों के सहयोग के कारण एशियाई शेरों की जो आबादी है वो 2001 में जहां 327 थी, वहीं 2020 में बढ़कर के 674 हो गई है। एशियाई शेरों का वैज्ञानिक नाम क्या है? वैज्ञानिक नाम है पैंथेरा लियो पर्सिका। अगर इनके निवास स्थान की बात करें तो गिर राष्ट्रीय उद्यान और गिर वन्यजीव वन्यजीव अभ्यारण्य में ही रहते हैं। कई तरह के खतरे भी इनके सामने उपस्थित रहते हैं, जैसे इनको किसी तरह की बीमारी हो सकती है, साथ ही इनके आवास का अतिक्रमण, जंगल की आग, प्राकृतिक आपदा, अत्यधिक चराई, ईंधन की लकड़ी के लिए संग्रह करना, ईंधन की लकड़ी को संग्रह करेंगे तो इनका प्राकृतिक आवास क्षरण होगा, उसका क्षरित होगा। गैर काष्ठ वन उपज यानी लकड़ी के अलावा जो वन उपज होती है, अवैध शिकार भी इनका किया जाता है। पर्यटन अगर बढ़ जाता है तो ये इनका पर्सनल जो एक तरह से हैबिटेट है वो प्रभावित हो सकता है। धार्मिक तीर्थ यात्रा और मानवीय कारणों से ये संवेदनशील है। इस प्रकार के ये इन सभी कारणों से इनको कई तरह के खतरे उपस्थित होते हैं, खासतौर से इनके आवास को। जैसे एक उदाहरण देखते हैं, वर्ष 2018 में एक बीमारी फैली थी सीडीवी नाम से, जिसका नाम है कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस। इसके कारण गुजरात के गिर जंगल में 25 से अधिक शेरों की मौत हो गई थी। तो इस तरह की बीमारी के कारण इनको खतरे भी रहते हैं।
और हाल ही में सरकार स्थानीय समुदाय के सहयोग के माध्यम से इनकी संख्या को बढ़ाने में कामयाब रही है। एशियाई शेरों की अगर संरक्षण स्थिति को देखें तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये संकटग्रस्त हैं, यानी एंडेंजर्ड घोषित किए गए हैं। इसका मतलब ये है कि इनके संरक्षण के प्रयास लगातार चलते रहने चाहिए, वरना इनको गंभीर खतरा हो सकता है इनकी उपस्थिति को। इसी तरह से इंटरनेशनल जो इंटरनेशनल ट्रेड पर कन्वेंशन है, जो एंडेंजर्ड स्पीसीज के लिए है, यानी convention on international trade of endangered species of wild fauna and flora के अपेंडिक्स वन में इनको रखा गया है। इनके अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को रोकने के प्रयास किए जाना चाहिए, इससे हमें ये पता चलता है। उसी तरह से वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में इनको शामिल किया गया है। तो ये इनका संरक्षण स्टेटस हुआ। अब हम बात करते हैं eco sensitive zone के बारे में। eco sensitive zone क्यों चर्चा में है? अभी आपको बताया था कि गिर राष्ट्रीय उद्यान या गिर फॉरेस्ट के आसपास ही केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा एक eco sensitive zone बनाए जाने की घोषणा केंद्र सरकार द्वारा की गई थी और इस घोषणा के बाद इस eco sensitive zone को बनाए जाने का विरोध किया गया, क्योंकि लोगों का ये आरोप था, यहाँ रहने वाले स्थानीय समुदायों का ये आरोप था कि इससे उनकी आजीविका प्रभावित हो सकती है। eco sensitive zone को क्यों बनाया जाता है, इसका एक कारण समझ लीजिए, उसको हम पहले समझने की कोशिश कर लेते हैं। मान लिया कोई भी प्रोटेक्टेड एरिया है, कोई भी फॉरेस्ट प्रोटेक्टेड एरिया है, मान लिया गिर राष्ट्रीय उद्यान है या गिर वन क्षेत्र, ये प्रोटेक्टेड एरिया है, इसको हम संरक्षित क्षेत्र घोषित करते हैं। मान लिया ये संरक्षित क्षेत्र है, तो संरक्षित क्षेत्र में कई तरह की गतिविधियां जैसे इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज प्रतिबंधित होती हैं और अगर इसके बाहर के क्षेत्र में हम किसी अन्य क्षेत्र की स्थापना नहीं करते और जहां पर मानव बस्तियां प्रारंभ हो जाती हैं, मानव बस्तियां अगर प्रारंभ हो जाती हैं तो इस प्रोटेक्टेड क्षेत्र और इन मानव बस्तियों के बीच कोई भी संक्रमण का क्षेत्र नहीं होता। इससे यहां से जानवरों द्वारा हस्तक्षेप और यहां से मानव द्वारा हस्तक्षेप की संभावना लगातार बनी रहती है। साथ ही इस प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर भी पैचेस में कई स्थान ऐसे हो सकते हैं जो जैव विविधता के लिए महत्वपूर्ण हैं और अगर हमने इनका लिंक इस संरक्षित क्षेत्र से स्थापित नहीं किया तो समय के साथ ये जैव विविधता के महत्वपूर्ण क्षेत्र बर्बाद हो सकते हैं, खत्म हो सकते हैं। इसलिए इस हस्तक्षेप को जानवरों के यहाँ और मनुष्य के यहाँ पर हस्तक्षेप को रोकने के लिए और साथ ही जैव विविधता के इन महत्वपूर्ण क्षेत्रों को संरक्षित करने के लिए हम किसी प्रोटेक्टेड क्षेत्र के आसपास एक eco sensitive zone घोषित कर सकते हैं। और जब eco sensitive zone हम घोषित करेंगे, यानी पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्र घोषित करेंगे, तो कई तरह की मानवीय गतिविधियों पर भी प्रतिबंध लगेगा। साथ ही जो मनुष्य और जानवरों के बीच एक ऐसा ट्रांजिशन जोन, एक संक्रमण क्षेत्र भी बन पाएगा जिससे ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट यानी जानवर का मानव के साथ संघर्ष कम होगा और साथ ही जो पैचेस में जैव विविधता के महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं जो बिना किसी लिंक के समाप्त हो सकते हैं, ये इनको जैव विविधता के केंद्रों को भी संरक्षित करने में मदद मिलेगी। इसी को ध्यान में रखते हुए eco sensitive zone को घोषित किया जाता है और सामान्यतः जो हमारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 है वो भी इसके बारे में बात करता है और वो ये कहता है कि eco sensitive zone का जो क्षेत्र है वो प्रोटेक्टेड एरिया यानी संरक्षित क्षेत्र के आसपास 10 किलोमीटर का दायरा कवर कर सकता है, जिससे हम इसके यहाँ पर स्थित जो पैचेस में जैव विविधता है उसके संरक्षण की एक स्थिति का निर्माण कर सकते हैं। लेकिन इससे होता क्या है कि यहाँ पर कई तरह की मानव बस्तियां हैं, जैसे गिर राष्ट्रीय उद्यान या गिर वन के क्षेत्र के आसपास जो प्रोटेक्टिव जोन, जो eco sensitive zone बनाने की बात हुई और जिसमें तीन हजार दो सौ अट्ठाईस, तीन हजार तीन सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को शामिल करने की बात हुई, उसमें एक सौ छियानवे गांव भी पड़ते हैं और एक सौ छियानवे गांव के साथ साथ यहाँ पर कई तरह की गतिविधियां भी हैं, कई तरह के रेस्टोरेंट हैं, जिससे यहाँ के लोगों की आजीविका पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। तो जब तक इनकी आजीविका के वैकल्पिक स्रोत खड़े नहीं किए जाते तब तक ऐसा हो सकता है कि इस eco sensitive zone का विरोध इस समुदाय के द्वारा, इन जो गांव में रहने वाले लोग हैं उनके द्वारा किया जाए या इनका नेतृत्व करने वाले लोगों के द्वारा किया जाए। तो इस प्रकार के मुद्दे कई बार विकास और पर्यावरण को संतुलित करने के अंतर्गत भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो eco sensitive zone का जो मुद्दा है वो विकास और पर्यावरण को आपस में संतुलित करने के मुद्दे से भी जुड़ जाता है और इसलिए विशेष रूप से हमारे लिए महत्वपूर्ण भी हो जाता है। अब हम देखते हैं कि इस पूरे टॉपिक को समझने की कोशिश करते हैं और सबसे पहले यही देते, देखते हैं कि eco sensitive zone वस्तुतः होते क्या है। एक सामान्य समझ आपको मिल गई होगी। ये एक महत्वपूर्ण पर्यावरणीय संसाधनों वाले क्षेत्र होते हैं। कई तरह के पर्यावरणीय संसाधन इसमें मौजूद होते हैं और खास तौर से कई तरह का लैंडस्केप जिसमें वन्य जीवन और जैव विविधता खास होती है, इनका ऐतिहासिक और प्राकृतिक मूल्य होता है और इनके ऐतिहासिक और प्राकृतिक मूल्य के कारण ही इनको विशेष संरक्षण की आवश्यकता होती है। खासतौर से मानवीय गतिविधियों और जलवायु परिवर्तन के कारण जिस प्रकार से लगातार इस तरह के क्षेत्रों को नुकसान हो रहा है, तो इस तरह के पारिस्थितिकी तंत्र को संरक्षित करने में मदद कर सकता है eco sensitive zone. Eco sensitive zone एक बफर जोन के रूप में भी काम करता है, जिसको हम ट्रांजिशन एरिया कहते हैं, संक्रमण क्षेत्र कहते हैं, ताकि बफर जोन के रूप में किस तरह से काम करेगा, प्रोटेक्टिव एरिया और मानव बस्तियों के बीच एक बफर जोन के रूप में ये काम करेगा, जिससे वन्य जीवों को अत्यधिक संरक्षित क्षेत्रों और कम संरक्षित क्षेत्रों के बीच संक्रमण की एक अनुमति सामान्य तौर से मिल जाए।
eco sensitive zone पर्यावरण की रक्षा के लिए वाणिज्यिक खनन, पत्थर उत्खनन और बड़ी जल विद्युत परियोजनाओं के साथ साथ प्रदूषणकारी उद्योग जैसी गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाते हैं। यानी eco sensitive zone में इन सारी गतिविधियों पर प्रतिबंध होता है। इसके अलावा कई गतिविधियों को विनियमित किया जाता है, रेगुलेट किया जाता है। कौन सी गतिविधि होती है वे? जैसे होटल, रिजॉर्ट, रेस्टोरेंट, छोटे पैमाने के गैर प्रदूषणकारी उद्योगों की स्थापना को भी विनियमित किया जाता है, ताकि जो जिसके पर्यावरण को संरक्षित रखने के लिए, जैव विविधता को संरक्षित रखने के उद्देश्य से जो निर्मित eco sensitive zone है उनका संरक्षण बेहतर तरीके से किया जा सके। ये पूरा इसकी परिभाषा है। eco sensitive zone की जो अवधारणा है वो ज्यादा व्यापक रूप से, ज्यादा प्रभावी तरीके से वर्ष 2002 में हमारे सामने आती है और राष्ट्रीय उद्यानों और अभ्यारण्यों के 10 किलोमीटर के भीतर की भूमि को eco sensitive zone के रूप में घोषित किया जाना चाहिए। इस तरह की बात हमारे सामने कहा, किस, किसके माध्यम से आई? राष्ट्रीय पर्यावरण नीति 2006 ये कहती है कि eco sensitive zone जो होना चाहिए वो राष्ट्रीय उद्यानों और अभ्यारण्यों के 10 किलोमीटर की भूमि को कवर करना चाहिए, जहां पर कोई भी राष्ट्रीय पार्क है या वन्यजीव अभ्यारण्य है उसके 10 किलोमीटर की जो भूमि है उसको eco sensitive zone के अंतर्गत कवर किया जा सकता है। इसका पारिस्थितिकी महत्व राष्ट्रीय वन्यजीव कार्य योजना 2002-2016 के माध्यम से भी रिफ्लेक्ट होता है, क्योंकि इस कार्य योजना ने संरक्षित नेटवर्क के बाहर के क्षेत्रों की रक्षा करने की आवश्यकता पर बल दिया था। अभी आपको बताया था कि जो प्रोटेक्टेड एरिया है उसको तो संरक्षण प्राप्त होता है, लेकिन उसके बाहर भी कई पैचेस में ऐसे क्षेत्र होते हैं जो जैव विविधता के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होते हैं, तो उनको संरक्षित करने के लिए एक नेटवर्क स्थापित करने की आवश्यकता है, जिसकी बात राष्ट्रीय वन्यजीव कार्य योजना करता है, जिससे जैव विविधता के अलगाव को रोकने के लिए महत्वपूर्ण पारिस्थितिक गलियारे के रूप में eco sensitive zone काम कर सके, तो एक लिंक के रूप में काम कर सके। और इस लिंक को एस्टेब्लिश करने के लिए जरूरी है कि eco sensitive zone का अलग-अलग क्षेत्रों में, बाघ अभ्यारण्यों के आसपास, फॉरेस्ट के पास या राष्ट्रीय पार्क के आसपास इनकी घोषणा की जाए। वर्ष 2011 में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने एक दिशा निर्देश भी घोषित किए थे, जिसमें प्रभावी प्रबंधन और संरक्षण सुनिश्चित करने के लिए कई गतिविधियों को सूचित किया गया था कि कौन प्रकार, किस प्रकार की गतिविधियों को निषिद्ध किया जाएगा, किस प्रकार की गतिविधियां रेगुलेटेड होंगी और किस प्रकार की गतिविधियां प्रचारित होंगी, रेगुलेटेड या प्रचारित होंगी। तो एक दिशा निर्देश भी इसके संदर्भ में वर्ष 2011 में आ चुके हैं। अब हमारे लिए एक जानना यह भी महत्वपूर्ण है कि eco sensitive zone की घोषणा किसके द्वारा की जाती है, इसकी प्रक्रिया क्या है। तो इसकी प्रक्रिया यह है कि संबंधित राज्य किसी भी क्षेत्र को, किसी स्पेसिफिक एरिया को इको सेंसिटिव घोषित करने के लिए वहां का जो वन विभाग है, राज्य सरकारों का, संबंधित राज्यों सरकारों का जो वन विभाग है, वो अपने राज्यों के भीतर प्रत्येक संरक्षित क्षेत्र यानी प्रोटेक्टेड एरिया के लिए साइट विशिष्ट यानी स्पेसिफिक क्षेत्र।
eco sensitive zone प्रस्ताव तैयार करता है, वही प्रस्ताव तैयार करने के लिए जिम्मेदार है और फिर इस प्रस्ताव को भेजा जाता है पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के पास, जो इस प्रस्ताव की समीक्षा करता है और इस प्रस्ताव की जांच करने के बाद वो एक अधिसूचना, एक मसौदा अधिसूचना जारी करता है, जिसमें जनता से सुझाव ले जाते हैं, जनता से आपत्तियां आमंत्रित की जाती है और इन आपत्तियों को दर्ज करने का जो समय होता है, इसके प्रकाशन के बाद 60 दिनों के भीतर ही सुझाव और आपत्तियां प्रस्तुत करनी पड़ती हैं। इसके बाद eco sensitive zone यानी पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्र पर जो विशेषज्ञ समिति है उसकी सिफारिशों के आधार पर मंत्रालय यानी पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय एक अंतिम eco sensitive zone अधिसूचना जारी कर देता है और उस क्षेत्र को eco sensitive zone घोषित कर दिया जाता है। ये पूरी प्रक्रिया है। अब हम अपने अगले टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे और अगला टॉपिक हमारा बेहद महत्वपूर्ण है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972। ये महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि आपने देखा होगा कि हमारे लगभग सभी प्रोग्राम में हम ये चर्चा करते हैं कि किसी जानवर को, किसी प्रजाति को कौन सी अनुसूची में, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की कौन सी अनुसूची में रखा गया है। 2022 से पहले वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत छह अनुसूचियां थी, लेकिन 2022 में वन्यजीव संरक्षण संशोधन अधिनियम लाया गया और जिसके माध्यम से इन अनुसूचियों की संख्या को चार कर दिया गया। अब ये चार अनुसूचियां हैं। जैसे अभी हमने King cobra के बारे में बात की, तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अंतर्गत King cobra को पहले अनुसूची दो में रखा गया था, लेकिन अब इसे अनुसूची एक में रखा गया है 2022 के संशोधन के बाद। तो इस तरह के परिवर्तन आए हैं और इसलिए वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के बारे में सामान्य जानकारी हासिल करना हमारे लिए जरूरी है। तो चलिए सामान्य जानकारी हासिल करते हैं। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम क्या है? एक कानूनी ढांचा प्रदान करता है, एक लीगल स्ट्रक्चर प्रदान करता है। किसके लिए प्रदान करता है? जंगली जानवरों और पौधों की विभिन्न प्रजातियों के संरक्षण के लिए और साथ ही उनके आवासों के प्रबंधन के लिए, उनके आवास के मैनेजमेंट के लिए, पौधों तथा उनसे बने उत्पादों के व्यापार के विनियमन यानी रेगुलेशन और नियंत्रण के लिए भी एक लीगल ढांचा प्रदान करता है। पौधों और जानवरों की अनुसूचियां इसके द्वारा सूचीबद्ध की जाती हैं, यानी पौधों और जानवरों की अलग-अलग प्रजातियों को अलग-अलग अनुसूची में शामिल किया गया है, जिसके माध्यम से उनके संरक्षण दर्जे के बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। सरकार द्वारा अलग-अलग स्तर की सुरक्षा और निगरानी इन प्रजातियों को इन अनुसूचियों के आधार पर प्रदान की जाती है। वन्यजीव अधिनियम ने साइट्स यानी convention on international trade of endangered species of wild fauna and flora में भारत के प्रवेश को सरल बनाया है और साथ ही इसके अंतर्गत जो अनुसूची चार शामिल की गई है उसमें साइट्स के नमूनों को भी विशिष्ट महत्व दिया गया है। तो चार अनुसूचियां निर्मित हुई हैं वर्ष 2022 में जब वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में संशोधन कर दिया गया। चार अनुसूचियों के बारे में सामान्य जानकारी हासिल करते हैं। जैसे अनुसूची एक क्या है?
ऐसी संकटग्रस्त पशु प्रजातियां इसमें शामिल की गई हैं जिन्हें सर्वाधिक संरक्षण की आवश्यकता है। और किस तरह की प्रजातियों को इसमें शामिल किया गया है, प्रजातियां इसमें सैकड़ों और हजारों की संख्या में मिलेंगी आपको। तो अनुसूचियों को किस तरह से याद किया जाए, अगर एग्जामिनेशन में यहां से प्रश्न आता है तो आप किस तरह से उसको अटेम्प्ट करेंगे? इसका अटेम्प्ट करने का सीधा तरीका है कि हाल फिलहाल में जितनी भी प्रजातियां किसी न किसी कारण से चर्चा में रही हैं उनके आईयूसीएन स्टेटस आपको पता होना चाहिए, उनका साइट्स स्टेटस आपको पता होना चाहिए, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की किस अनुसूची में उसको शामिल किया गया है उनका आपको पता होना चाहिए। और किसका पता होना चाहिए, सभी हजारों की संख्या में प्रजातियों की को याद करने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि हाल फिलहाल में जो प्रजातियां लगातार चर्चा में रही हैं उन प्रजातियों के स्टेटस को आपको जानना चाहिए। और तीन स्टेटस आपको जानने चाहिए, आईयूसीएन रेड लिस्ट स्टेटस, साथ ही साइट्स स्टेटस की कौन से परिशिष्ट में अपेंडिक्स में शामिल किया गया है, और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की किस अनुसूची में उस प्रजाति को शामिल किया गया है, चाहे वो पौधे की प्रजाति है और चाहे जानवर की प्रजाति है। यही इसको तैयार करने का एक तरीका है। तो अनुसूची एक में हजारों प्रजातियां हैं। कौन कौन सी महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं, जैसे कृष्ण मृग यानी काला हिरण को इसमें शामिल किया गया है, हिम तेंदुआ यानी स्नो लेपर्ड को शामिल किया गया है, इसी तरह से हिमालयी भालू, एशियाई शेर और भारतीय कोबरा के साथ साथ King cobra को भी इसमें शामिल किया गया है। अनुसूची दो किससे संबंधित है? ऐसी पशु प्रजातियां इसमें शामिल की जाए की गई हैं जिन्हें संरक्षण की कम आवश्यकता है, कम संरक्षण के अधीन है। किस तरह की इसमें प्रजातियां हैं, जैसे नील गाय, चित्तीदार हिरण जिसको हम चीतल के नाम से भी जानते हैं, जंगली सुअर, अंडमान बुलबुल और ग्रेटर फ्लेमिंगो को इसमें शामिल किया गया है। ये पक्षी प्रजातियां आप देख सकते हैं, ये पक्षी प्रजातियां हैं और वो पशु प्रजातियां हैं। अनुसूची थर्ड में किसको शामिल किया गया है? इसमें ऐसी पादप प्रजातियों को शामिल किया गया है जिन्हें संरक्षण की आवश्यकता है। इसमें किस तरह की सामान्य प्रजाति है, जैसे नील कुरिंजी इसमें शामिल किया गया है। इसी तरह से पिचर प्लांट जो होता है, पिचर पौधा इसमें शामिल है, रेड वांडा भी यहाँ पर शामिल किया गया है। अनुसूची जो चार है वो साइट्स के अंतर्गत जो परिशिष्ट बनाए गए हैं उसमें जो सूचीबद्ध नमूने हैं अनुसूची चार में उनको अधिकांशतः शामिल किया गया है। तो इसके अंतर्गत कितने परिशिष्ट बनाए गए हैं? अनुसूची चार में अपेंडिक्स बनाए गए हैं। और कितने अपेंडिक्स बनाए गए हैं, जिस प्रकार से हम साइट्स की बात करते हैं कि इसके अपेंडिक्स वन में है, इसके अपेंडिक्स दो में है, या इसके अपेंडिक्स को हिंदी भाषा में क्या कहेंगे आप, परिशिष्ट, और परिशिष्ट एक में है या परिशिष्ट दो में है। इसी प्रकार से वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची चार में तीन परिशिष्ट शामिल किए गए हैं।
परिशिष्ट वन, परिशिष्ट दो और परिशिष्ट तीन, और इसमें अलग अलग तरह की प्रजातियों को शामिल कर दिया गया है जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के कारण खतरा पैदा हो सकता है। जिस तरह से किस तरह की प्रजातियां इसमें शामिल हैं, जैसे ऊंट, गुआनाको, ऊंट की ही जो कैमलिड्स हैं उसकी कई तरह की प्रजाति है और कैमलिड्स की प्रजातियों में ऊंट, गुआनाको और विकुना शामिल है। इसी तरह से हॉर्नबिल को भी शामिल किया गया है और एक प्रजाति आप जानते हैं पौध प्रजाति ऑर्किड को भी अनुसूची चार में शामिल किया गया है। तो ये अनुसूची चार हमने एक सामान्य जानकारी हासिल कर ली और इनको तैयार करने का तरीका यही है कि कोई भी प्रजाति आपके सामने आती है, चाहे पौधे की प्रजाति हो और चाहे जानवर की प्रजाति है, उस प्रजाति को आपको ये देखना है कि उसका स्टेटस क्या है, आईयूसीएन स्टेटस क्या है, उसको साइट्स के किस परिशिष्ट में शामिल किया गया है और साथ ही वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की किस अनुसूची में उसको शामिल किया गया है। अब इन सभी टॉपिक से संबंधित एक एक प्रश्न देख लेते हैं। इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। King cobra भारत में निम्नलिखित में से किस या किन क्षेत्र या क्षेत्रों में पाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, उत्तराखंड या उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, एशियाई शेर का आईयूसीएन यानी International Union for the Conservation of Nature red सूची में दर्जा क्या है? सुभेद्य, संकटग्रस्त, गंभीर रूप से संकटग्रस्त या कम से कम चिंतनीय, लीस्ट कंसर्न। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्र घोषित करने का प्राथमिक उद्देश्य है? आपके ऑप्शंस हैं पर्यटन को बढ़ावा देना, बुनियादी ढांचे का विकास करना, पर्यावरण और जैव विविधता की रक्षा करना या कृषि उत्पादन बढ़ाना। इन सभी प्रश्नों के उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देने हैं आपको। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत वर्तमान में कितनी अनुसूची या अनुसूचियां हैं, है या है? आपके ऑप्शंस क्या है? एक, दो, तीन और चार। इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर देने हैं। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।